Welcome once again to my channel Robust Bazaar. आज फिर से आपके सामने एक और स्टॉक जिसमें हम Retracement के ऊपर बात चर्चा करेंगे। देखिए, ये ट्रेड्स मैंने स्पेशली वीडियो बनाने के लिए लिया हुआ है, जिससे आपको डिफरेंट चार्ट पैटर्न्स और उसके Retracement कहाँ और कैसे हुए उनको ब्रीफ में बताने और समझने के लिए है। आज जिस स्टॉक को रडार पर लिया था उसका नाम है Adani Enterprises. काफ़ी अच्छा और एक शानदार स्टॉक है, काफ़ी वॉलेटिलिटी वाला स्टॉक और एक प्रीमियम स्टॉक बोला जाए तो गलत नहीं होगा। चार्ट हमारे साथ कहाँ कहाँ ब्लफ कर सकता है उसको देखना और समझना is the most important factor. तो let's move to the charts. हम चार्ट पे सीधे चलते हैं, चार्ट्स पे देखते हैं। चार्ट पे आज हमारे साथ Adani Enterprises ने कहाँ ब्लफ करने की कोशिश करी। सबसे पहले देखना आपका ज़रूरी है कि मैंने कहाँ से ख़रीदा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 4025 पे मैंने ख़रीदा था और सेल किया मैंने 4060 पे। एक क्वांटिटी 4025 और 4060.75 पे ये सेल किया था। अब इसके बाद आपको देखना ज़रूरी ये है कि ये ख़रीदा कब किया था। Adani Enterprises मैंने बिल्कुल नौ बज के बत्तीस मिनट के आसपास ख़रीदा था, 4025 के आसपास, और उसको मैंने जो सेल किया है वो एक बज के दस मिनट का टाइम हो रहा था, तब मैंने 4060.75 पे Adani Enterprises को सेल कर दिया। अब चलते हैं हम चार्ट पे, समझेंगे वहाँ कहाँ पे ये Retracement हुआ था और कहाँ हमारे साथ ब्लफ होने की कोशिश हो रही थी। आपके सामने है Adani Enterprises का चार्ट। अब यहाँ पे मैंने कहाँ एंट्री ली थी ये बिल्कुल आपको क्लियरली बता देता हूँ। ये सेकंड कैंडल है, ये जो क्रिएशन हो रहा था रेड कैंडल का नौ बज के बत्तीस मिनट हो रहा था, और जो मैंने एग्जिट ली है वो एग्जिट कहाँ पे ली वो भी आपको दिखा देता हूँ। एग्जिट मैंने इस कैंडल पे बनाई थी, इस कैंडल पे मैंने अपनी एग्जिट की थी, ये भी रेड कैंडल है। जब एक बज के दस मिनट का टाइम हो रहा था तब मैंने 4060 पे इसको एग्जिट कर दिया। एंट्री ली थी मैंने 4025 के आसपास, जो मैं वापस से रिपीट कर रहा हूँ। 4035 से मैंने स्टॉप लॉस ट्रेलिंग करना चालू किया, फिर 40 किया, फिर 45 किया, फिर, आ, फिर 50 किया और फाइनली मैंने 4060 इसको स्टॉप लॉस लगा दिया था। अब यहाँ पे आपको सब, सबसे ज़्यादा समझना ज़रूरी है कि Retracement हुआ कैसे और यहाँ पे मार्केट ब्लफ करने की कैसे कोशिश कर रहा था। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं सेकंड कैंडल पे मैंने जब एक ग्रीन कैंडल जैसे क्रिएशन हो रहा था और उसके बाद फिर रेड कैंडल बनने लग गई, तो काफ़ी सारे सेलर्स को ये लगने लगे कि स्टॉक काफ़ी गिरेगा, क्योंकि कल के दिन ये काफ़ी समय तक कंसोलिडेट कर रहा था, तो काफ़ी सारे सेलर्स को ये लगने लग गया था कि यहाँ से ये अपना जो लेवल है, जो कंसोलिडेशन फेस है, उसको तोड़ के अब नीचे आने वाला है। तो नीचे आने वाला है तो काफ़ी सारे सेलर्स यहाँ पे एक्टिव होना चालू हो गए होंगे और उनको ये लग रहा होगा कि स्टॉक काफ़ी नीचे गिर सकता है, ऑलमोस्ट 3971 तक, 3971 तक।
क्योंकि एक टाइम पे दस लोगों की सोच अलग अलग प्रकार की होती है। बायर्स अपने हिसाब से सोचता है, सेलर्स अपने हिसाब से सोचता है। तो मैंने जो सोचा था कि ये इसका जो एक लेवल बना हुआ है कंसोलिडेशन फेज़ का कल के दिन का 4012, तो ये स्टॉक ज़्यादा नहीं नीचे आएगा, यहाँ पर रिट्रेस करेगा और उसका Retracement होने के बाद ये एक अपसाइड ज़रूर बनाएगा, थोड़ा सा पेशेंस टेस्ट करेगा, लेकिन ये अपसाइड ज़रूर जाएगा। और ऐसा हुआ भी, ये स्टॉक मेरे रेट से 4025 से 4012 तक आया ज़रूर, लेकिन उसके बाद रिट्रेस होने के बाद इसने अपना जो हाई बनाया वो आप सोच सकते हैं 4072, 4025 से मेरी एंट्री हुई थी और 4072 तक इसने अपना हाई बनाया। तो आप सोच सकते हैं एक शेयर में मुझे थर्टी सेवन रुपीज़ देखे गया। अगर यहाँ पे हंड्रेड शेयर्स होते तो थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड का प्रॉफिट दिखाई दे रहा होता, लेकिन एक्चुअल में ऐसा होता नहीं। जब क्वांटिटी ज़्यादा होती है तो मनोबल थोड़ा सा डगमगाता है किसी का भी, अगर दस बीस पॉइंट नीचे आ जाता है तो उनके रेट से। तो यहाँ पे Retracement की आप जो लॉजिक था वो समझ गए होंगे। काफ़ी सारे ऐसे चार्ट पैटर्न्स पे आपको देखने मिलेगा। तो ये एक लर्निंग फेस है आपके लिए, beginners के लिए, कि ऐसे Retracement को पहचानें, समझें और ब्लफ होने से बचें। यहाँ पे मार्केट कई बार आपको ब्लफ करने की कोशिश करेगा, दिखाएगा कि मैं नीचे जा रहा हूँ, लेकिन एक्चुअल में नीचे गया नहीं। यहाँ पर रिट्रेस करना चालू किया, उसके बाद एक अपसाइड बना ली, यहाँ से रिट्रेस होने के बाद एक अपसाइड। तो ऐसी लर्निंग के लिए आप मेरे वीडियो से जुड़ें। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।